आग्रा में सरवाधेत लोग्प्रिय चैनल सीन्यूस के एक को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें समासेवी कनहयालाल गुएल सीज समाजी का और धार्मिक कार्णों में हमेशा सहयोग देते रहे हैं समास सेभी कनहया लाल गोईल ने आगरा केंड अटल चौक पर यात्रियों के बैठने के लिए कुर्सियां लगवाई हैं मेरी धरंबदनी जी का स्वरवाज इसलिवार 30 अपरेल को हो गया था उनकी समर्ति में आज हम लोग उनकी बर्सी मना रहे हैं और उनको बिदा कर रहे हैं वो तो कहें नहीं सकते ना वो तो वर्ड्स नहीं है उसको बताने के लिए चाहते हैं उनके नाम से कुछ अच्छा काम हो जाए दो-चार लोग उन्हें याद कर लें हाँ बैठके बस और मकसद यह है कि आज जैसे मेरी मम्मी थी तो उनकी याद में यह है कि मतलब लोग वाग याद रखेंगे पहली वो है आज बर्सी है उनकी पहली याद है तो इसलिए हमने अज दूब दी हैं वेंचें और मंदिर का भी है और यहाँ पर मंदिर भी होगा भी यहाँ पर सोच कि उनके जाने के बाद उनकी जो भी यादे हैं वो किसी समाजिक तौर पर हम कुछ ऐसा कर सकें जिससे लोग जुड़े रहें आज यहां अटल चौक आगरगेंट पर यहां हमारे प्रणुक समाज से भी केल गोएल जी हैं उनकी धर्म परतनी की प्रतम परशी पर रोना यहां पर दो ब्रेंच जो सिमेंटेड हमें बेट किये हम उनके इरदे से आवार बेखते हैं आज अटल चौक आगरगेंट पर केल गोएल की धर्म पतनी स्वर्य मीनक्षी गोएल की प्रतम बर्स की समर्ती में आगरगेंट पर दो ब्रेंच उन्होंने इस्थापित की हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद और इस तरह से इनकी यादें भी बनी रहेंगी और यह सामाज कारें भी बहुत आगे बढ़ चलकर करते हैं देखिए अटल चौक सेवा समिती पिछले कई सालों से बहुत बढ़िया कार यहां पर कर रही हैं और इस पार्क को देख रेक हैं उनकी ध्रमपद्मी का स्वर्वास पिछले वर्स हो गया था तो उनके मन में एक विचार आया क्यों ना यहां पर लोग के बैठने के लिए ऐसी विवस्ता इस्ता ही विवस्ता करी जाए जिससे रात में ठका आरा आदमी यहां पर आके बैठ सकते मैं केल गोईल जी का बहुत बड़ा योगदान मानता हूं कि उन्होंने अटल चौक सेवा सभ्मिति को अटल चौक पर यह दो जो बैठने की चेहरे अब दान की हैं इसे एक संदेश जाएगा बास्तविकता यह हम लोग बंडारे कर देते हैं बोजन खिला देते हैं तो वह चड़क विवस्ता ह सुविरे लोग भोजन करते हैं थोड़ी दिरवाद चले जाते हैं लेकिन यह जब तक रहेंगी यह टल चोक रहेगा इस पर जी रहेंगी लोग जब तक बैठेंगे तो श्वरगिया स्री मत्य मिलाक्षी गोल जी जिनकी इस मरती में यहां भेट की गई है वो हमेशा याद की दाइगी